नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel fast tricks of GK by Rajeshwar Pandey पर। और आज हम लोग यातायात यानी Traffic Questions Bank के कुछ फिल इन द ब्लैंक्स वाले प्रश्नों को देखने जा रहे हैं, जिसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करना इस ढंग से आए हुए प्रश्न हैं और बहुत सारे डिवीजनों का ये क्वेश्चन बैंक है। तो दोस्तों कृपया वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहें और ये काफ़ी लाभान्वित प्रश्न है, तो देर न करते हुए क्वेश्चन नंबर एक से देखते हैं। हाँ दोस्तों, यदि मेरा वीडियो आपके लिए लाभान्वित हो अच्छा हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है कि रास्ते में इंजन फेल होना खाली स्थान श्रेणी की दुर्घटना है, यानी किस श्रेणी की दुर्घटना में आती है? जो रास्ते में इंजन फेल हो जाता है, ट्रेन आ रही है और रास्ते में इंजन का फेल होना किस श्रेणी की दुर्घटना है? खाली स्थान है कि रास्ते में इंजन का फेल होना श्रेणी की दुर्घटना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है उपस्करों की खराबी। ये एक श्रेणी की दुर्घटना मानी जाती है। जिस तरह से जिस तरह से यार्ड दुर्घटना है, असाधारण दुर्घटना है, उसी तरह से उपस्करों की खराबी एक दुर्घटना है। तो रास्ते में इंजन के फेल होना ये उपस्करों की खराबी के अंदर आती है। उपस्करों की खराबी, रास्ते में इंजन का फेल होना उपस्करों की खराबी में आती है। तो आगे क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो दोस्तों, सिग्नल एवं ब्लॉक उपकरणों का खराब होना श्रेणी की दुर्घटना है, खाली स्थान श्रेणी की दुर्घटना है। तो दोस्तों सिग्नल एवं ब्लॉक उपकरणों का खराब होना यह भी उपस्करों के खराबी के अंदर आती है। चाहे वो इंजन फेल हो जाए, चाहे सिग्नल या उपकरण खराब हो जाए, ये उपस्कर ही तो हैं, उपस्करों के खराबी के अंदर आती है। तो दोस्तों आगे देखते हैं, इसका उपस्करों खराबी होना आंसर है, खाली स्थान में भरेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर तीन, यहाँ भी खाली स्थान भरना है दोस्तों, और देखते हैं कि क्या है। तो देखिए लिखा हुआ है स्टैंडर्ड वन रिमॉडलिंग के स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति कितनी होती है। आपसे पहले वाले वीडियो में बताए हैं दोस्तों कि उपस्कर वन रिमॉडलिंग के स्टेशन पर गाड़ियों की गति 50 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ठीक, स्टैंडर्ड टू रहता तो 110 किलोमीटर प्रति घंटा, स्टैंडर्ड थ्री रहता 140 किलोमीटर प्रति घंटा और स्टैंडर्ड फोर रहता तो 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती। तो यहाँ चूंकि दोस्तों स्टैंडर्ड वन रिमॉडलिंग स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति इसलिए 50 किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ सही आंसर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन नंबर फोर, फोर में देखिए दोस्तों, अब आ गया स्टैंडर्ड टू, स्टैंडर्ड टू के स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति। दोस्तों स्टैंडर्ड टू है, चौथा क्वेश्चन पे ध्यान दे दोस्तों, स्टैंडर्ड टू रिमॉडलिंग स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति कितनी होती है? खाली स्थान है दोस्तों, तो एक सौ दस, एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा। अभी आपने सुना है स्टैंडर्ड वन में 50 किलोमीटर प्रति घंटा, स्टैंडर्ड टू में 110 किलोमीटर प्रति घंटा, स्टैंडर्ड थ्री रिमॉडलिंग में 140 किलोमीटर प्रति घंटा, और वही स्टैंडर्ड फोर रिमॉडलिंग हो तो 160 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। चूंकि यहाँ चौथा प्रश्न है स्टैंडर्ड टू रिमॉडलिंग के स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति, इसलिए 110 किलोमीटर प्रति घंटा सही आंसर है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर पाँच। दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच को देखें गौर से, स्टैंडर्ड थ्री पूछा हुआ है, स्टैंडर्ड थ्री रिमॉडलिंग के स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति, तो स्टैंडर्ड थ्री में कितने हो जाएगा दोस्तों? 160 किलोमीटर प्रति घंटा। यहाँ खाली स्थान में क्या भरेंगे दोस्तों? 160 किलोमीटर प्रति घंटा। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स पे ध्यान दे दोस्तों, लाल से लिखा हुआ क्वेश्चन नंबर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है स्टैंडर्ड फोर रिमॉडलिंग के स्टेशन पर गाड़ियों की अधिकतम गति। चूंकि दोस्तों अभी आपने सुना है स्टैंडर्ड फोर पे क्या हो जाएगा? 160 किलोमीटर प्रति घंटा। स्टैंडर्ड वन रिमॉडलिंग 50 किलोमीटर प्रति घंटा, स्टैंडर्ड टू रिमॉडलिंग 110 किलोमीटर प्रति घंटा, स्टैंडर्ड थ्री रिमॉडलिंग 140 किलोमीटर प्रति घंटा, स्टैंडर्ड फोर रिमॉडलिंग 160 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर छह का। अगला प्रश्न संख्या सात, इंजन को पिछली कैब से चलाए जाने पर गाड़ी की अधिकतम गति। जब इंजन को पिछली कैब से चलाए जाने हो, पिछली कैब से चलाए जाने पर गाड़ियों की अधिकतम गति क्या होगी? <clears throat> दोस्तों 40 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इंजन को पिछली कैब से चलाए जाने पर गाड़ियों की अधिकतम गति कितनी होगी दोस्तों? तो 40 किलोमीटर प्रति घंटा। हाँ दोस्तों, एक बात कहना मैंने भूल गया, इससे पहले जो वीडियो के जो क्वेश्चन बैंक के सीरीज थ्री हमने डाउनलोड किया है, तो थ्री के क्वेश्चन नंबर 26 में जहां बोलना था डेड इंजन, वहां बोला गया है हेड इंजन लिखा गया है। तो दोस्तों उसके लिए सॉरी चाहते हैं, वो हेड इंजन नहीं, वो डेड इंजन है, ठीक। तो सतवां क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि इंजन के पिछली कैब से चलाए जाने पर गाड़ी की अधिकतम गति 40 किलोमीटर प्रति घंटा, सही आंसर होगा इसका दोस्तों। अगला आ गए हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ। अब आठ नंबर प्रश्न को गौर से देखें दोस्तों। आठ नंबर क्या है कि डी क्लास स्टेशन पर सवारी गाड़ी आगमन और प्रस्थान का उल्लेख। डी क्लास आठवां प्रश्न है दोस्तों, आठ नंबर लाल से देखिए, बाएं साइड में आठ नंबर लाल से क्वेश्चन नंबर डाला हुआ है कि डी क्लास स्टेशन पर सवारी गाड़ी का आगमन और प्रस्थान का उल्लेख, ठीक, में होता है। किसमें होता है दोस्तों? डी क्लास स्टेशन पर गा, गा, सवारी गाड़ी के आगमन और प्रस्थान का उल्लेख चाहे किसी भी स्टेशन पर हो, लेकिन डी क्लास स्टेशन पर सवारी गाड़ी आगमन और प्रस्थान का उल्लेख। हाँ देखिए दोस्तों, ये डी क्लास स्टेशन है, ए क्लास और बी क्लास की अलग बातें हैं, चाहे किसी भी स्टेशन पे नहीं, तो ए क्लास बी क्लास तो एस डब्ल्यू आर इत्यादि है, लेकिन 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 यहाँ डी क्लास स्टेशन पे सवारी गाड़ी के आगमन प्रस्थान का उल्लेख कहाँ रहेगा? जब डी क्लास है वहाँ तो कोई स्टेशन बनी नहीं है, वो डी क्लास में, चूंकि यहाँ पे एस डब्ल्यू आर नहीं रहता, यहाँ डब्ल्यू टी टी यानी संचालन समय सारणी वर्किंग टाइम टेबल में रहता है। डी क्लास स्टेशन पर सवारी गाड़ी के आगमन और प्रस्थान का उल्लेख किसमें रहता है? डब्ल्यू टी टी संचालन समय सारणी में। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर नौ दोस्तों ध्यान दे, बाएं तरफ क्वेश्चन नंबर है, किसी सेक्शन में 24 घंटों में चलने वाली गाड़ियों की संख्या खाली स्थान कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? जब 24 घंटे में चलने वाली गाड़ियों की जो संख्या होगी वो, वो उस सेक्शन की कैपेसिटी होगी। क्या होगी दोस्तों? सेक्शन की कैपेसिटी। किसी सेक्शन में 24 घंटों में चलने वाली गाड़ियों की संख्या सेक्शन की कैपेसिटी कहलाती है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 10 दोस्तों ध्यान, 10 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि स्टेशनों को मौसम चेतावनी संदेश खाली स्थान द्वारा दिए जाते हैं। स्टेशन को मौसम चेतावनी संदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं दोस्तों? 10 नंबर में खाली स्थान है, तो सेक्शन कंट्रोलर देता है। कौन देता है दोस्तों? Section controller. किसी भी विशेष चीज की सूचना तो वही देगा ना, सेक्शन कंट्रोलर। तो स्टेशनों को मौसम चेतावनी संदेश की सूचना किसके द्वारा दिए जाते हैं? सेक्शन कंट्रोलर द्वारा। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 11, केवल एक गाड़ी पद्धति में जंक्शन स्टेशन जहां से गाड़ी आरंभ होती है उसे खाली स्थान तथा अंतिम स्टेशन जहां गाड़ी समाप्त होती है उसे खाली स्थान कहते हैं। दो चीज हैं, देखिए, केवल एक गाड़ी पद्धति जहां है, जंक्शन स्टेशन जहां से गाड़ी प्रारंभ होती है उसे क्या कहते हैं, पहला क्वेश्चन। और दूसरा क्वेश्चन है कि तथा अंतिम स्टेशन जहां गाड़ी समाप्त होती है उसे क्या कहते हैं। तो दोस्तों ध्यान दें, केवल एक गाड़ी पद्धति में जंक्शन स्टेशन जहां से गाड़ी प्रारंभ होती है उसे बेस स्टेशन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? उसको बेस स्टेशन, यहाँ बेस स्टेशन, बेस स्टेशन भरेंगे। और अगला है कि तथा अंतिम स्टेशन जहां गाड़ी समाप्त होती है उसे टर्मिनल स्टेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? देखिए टर्मिनल स्टेशन। केवल एक गाड़ी पद्धति में जंक्शन स्टेशन जहां से गाड़ी प्रारंभ होती है वहां बेस स्टेशन, और जहां गाड़ी का अंतिम स्टेशन जहां समाप्त होती है उसे टर्मिनल स्टेशन कहते हैं। तो दोस्तों देर न करते हुए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर प्रश्न है दोस्तों कि मोटर ट्राली को किसी गाड़ी या मोटर ट्राली के पीछे मीटर की दूरी पर चलाया जा सकता है। कितने मीटर दूरी पर चलाया जा सकता है? बारह नंबर क्वेश्चन को ध्यान दे दोस्तों, बाएं तरफ लाल से बारह लिखा हुआ है कि मोटर ट्राली को किसी गाड़ी या मोटर ट्राली के पीछे कितने मीटर की दूरी पर चलाई जा सकती है। खाली स्थान है जहां कितने हमने बोला है। तो मोटर ट्राली हो या मोटर ट्राली को किसी गाड़ी या मोटर ट्राली के पीछे 500 मीटर की दूरी पर चलाया जा सकता है। कितने दोस्तों? 500 मीटर। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है दोस्तों कि लॉग हॉल गाड़ी के सबसे पिछले ब्रेकयान में लॉग हॉल जो लॉन्ग हॉल्ट करके आती है, लॉग हॉल गाड़ी के सबसे पिछले ब्रेकयान में एयर प्रेशर की मात्रा कितने केजी वर्ग सेंटीमीटर होनी चाहिए? तो दोस्तों 4.6 केजी प्रति वर्ग सेंटीमीटर होनी चाहिए। ध्यान रखें दोस्तों कि लॉग हॉल गाड़ी के सबसे पिछले ब्रेकयान में, लॉग हॉल गाड़ी जो होती है उनके सबसे पिछले ब्रेकयान में एयर प्रेशर की मात्रा कितनी होनी चाहिए? 4.6 केजी प्रति वर्ग सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन दोस्तों ध्यान दें, 14 नंबर। दोस्तों 14 नंबर प्रश्न है, आठ पहिए वाले ब्रेकयान का कोड। तो दोस्तों ध्यान दें, आठ पहिए वाले ब्रेकयान का कोड क्या होता है? चौदह नंबर प्रश्न, बाएं तरफ लाल से चौदह लिखा हुआ है। आठ पहिए वाले ब्रेकयान का code B V Z I, B for ball, V for very, Z for zebra, I for ink, B V Z I. आठ पहिए वाले ब्रेकयान का कोड क्या होता है दोस्तों? B V Z I. अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, दोस्तों ध्यान दे, पैनल के संचालन को रिकॉर्ड करता है। पैनल के संचालन को क्या रिकॉर्ड करता है? क्या यहाँ खाली स्थान है? पैनल को संचालन को कौन रिकॉर्ड करता है, क्या रिकॉर्ड करता है? तो खाली स्थान में भरेंगे डाटा लॉगर। पैनल के संचालन को डाटा लॉगर जो है रिकॉर्ड करता है कि पैनल कैसे चलाया गया, कौन कौन सी बटन दबाई गई, कौन सी कांटे वाली बटन दबाई गई, कौन सी पॉइंट वाली बटन दबाई गई और कौन सी सिग्नल वाली बटन दबाई गई। ये सब पैनल के संचालन को कौन रिकॉर्ड करता है? डाटा लॉगर। ठीक, अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर सोलह, दोस्तों ध्यान दें कि दुर्घटना होने के बाद के पंद्रह मिनट समय खाली स्थान समय कहलाता है। सोलह नंबर क्वेश्चन दोस्तों देखें कि दुर्घटना होने के बाद के पंद्रह मिनट का समय खाली स्थान समय कहलाता है। कौन सा समय कहलाएगा? जो दुर्घटना होने के बाद पंद्रह मिनट का समय होगा प्लेटिनम समय कहा जाता है। कौन सा समय दोस्तों? प्लेटिनम समय। ठीक, अगला प्रश्न दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न, विस्फोटक पदार्थों से भरे बैगनों के आगे एवं पीछे लगाए जाने वाले बैगनों को क्या कहते हैं? देखिए दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न है कि विस्फोटक पदार्थों से भरे बैगनों के आगे या पीछे लगाए जाने वाले, विस्फोटक पदार्थों से भरे बैगन के आगे एवं पीछे लगाए जाने वाले बैगन को क्या कहते हैं? तो जो विस्फोटक पदार्थों से भरे बैगनों के आगे या पीछे लगाए जाने वाले बैगन को दोस्तों ध्यान रखें गार्ड वैगन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Guard wagon. उन वैगनों को क्या बोलते हैं दोस्तों? Guard wagon. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं, बाएं तरफ अठारह लाल से लिखा हुआ है कि ज्वाइंट सिग्नल इंस्पेक्शन खाली स्थान खाली स्थान खाली स्थान किसके द्वारा रिकॉर्ड रखा जाएगा। ज्वाइंट सिग्नल इंस्पेक्शन को खाली स्थान द्वारा किया जाएगा एवं द्वारा उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा। दोस्तों ध्यान दें, सबसे पहले इसमें केवल हम इतना देखते हैं कि ज्वाइंट सिग्नल इंस्पेक्शन किसके द्वारा रिकॉर्ड किया जाएगा, तो वो किया जाएगा चाहे टीआई हो ऑपरेटिंग का, या लोको का एलआई हो, एसआई हो या पीडब्ल्यूआई हो। कौन कौन? TI, LI, SI, PWI, इनके द्वारा जो है ज्वाइंट सिग्नल इंस्पेक्शन को इनके द्वारा किया जाएगा। किनके द्वारा? TI, LI, SI, PWI, और इसे एसआई द्वारा ही उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा। अगली प्रश्न क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस नंबर दोस्तों कि ज्वाइंट सिग्नल इंस्पेक्शन खाली स्थान माह में एक बार किया जाएगा। कितने माह में एक बार ज्वाइंट इंस्पेक्शन किया जाएगा? उन्नीस नंबर। तो इसका सही आंसर है तीन। ज्वाइंट सिग्नल इंस्पेक्शन तीन महीने में एक बार किया जाएगा, तीन यहाँ भरा जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन नंबर बीस दोस्तों ध्यान दे, मुंबई मंडल में थ्रू लाइन के सिग्नलों के खंभे का रंग, मुंबई मंडल में थ्रू लाइन के सिग्नल के खंभे का रंग क्या है? बीस नंबर प्रश्न है। तो दोस्तों मुंबई मंडल में थ्रू लाइन के सिग्नल के खंभे का रंग जो है सिल्वर है, सिल्वर, ठीक। अगला प्रश्न, ये मुंबई मंडल में थ्रू लाइन के सिग्नलों का के खंभे का रंग क्या है? तो सिल्वर है। ये विशेष करके मुंबई मंडल के लिए ये प्रश्न हो गई, दो प्रश्न। अगला इक्कीस नंबर प्रश्न दोस्तों, मुंबई मंडल में धीमी लाइन सिग्नलों के खंभे का रंग क्या होगा? मुंबई मंडल में धीमी लाइन के सिग्नलों के खंभे का रंग काली एवं सफेद धारिया। कैसा है दोस्तों? काली एवं सफेद धारिया, ये सभी मंडल में नहीं है। अगला क्वेश्चन नंबर बाईस, बाईस नंबर है कि गाड़ी में अपर्याप्त एयर प्रेशर की मात्रा होने पर लोको पायलट सीटी बजाएगा। ध्यान रखें दोस्तों सबके लिए, गाड़ी में अपर्याप्त एयर प्रेशर की मात्रा होने पर लोको पायलट दो छोटी एक लंबी सीटी बजाएगा। गाड़ी में अपर्याप्त एयर प्रेशर के मात्रा होने पर लोको पायलट कितने सीटी बजाएगा? दोस्तों ध्यान रखें, दो छोटी और एक लंबी सीटी बजाएगा। अगला प्रश्न तेईस नंबर, रेलवे की आर्थिक स्थिति, रेलवे तेईस नंबर प्रश्न है कि रेलवे की आर्थिक स्थिति जानने की सांख्यिकी इकाई क्या है? परिचालन अनुपात। क्या है? रेलवे की आर्थिक स्थिति जानने की सांख्यिकी इकाई क्या है? परिचालन अनुपात। यहाँ क्या भरेंगे दोस्तों? परिचालन अनुपात। तो अगले दिन इससे बड़े और बेस्ट वीडियो अपलोड हुआ। दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, ताकि सब्सक्राइब करने से आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुंच सके और लाइक से मेरा उत्साह बढ़ सके। और शुरू से लास्ट तक वीडियो को कहीं भी मिस ना कीजिए, क्योंकि कहाँ महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक, ये आप देखेंगे तभी आपको जानकारी होगी। तो धन्यवाद।